पिछले एपिसोड में हाओचेन के पास नेचर गॉडेस और लाइट गॉडेस दोनों की पावर आ गई थी और अब इस तरह से वो अपने लाइट स्वॉर्ड का यूज करके अबाव के ऊपर अटैक करने के लिए रेडी हो गया था। जिसके बाद हम देखते हैं कि अबाव भी इसके अटैक को रोकने के लिए अपने डिमोनिक ड्रैगन का यूज करने की कोशिश करता है, लेकिन इसके बाद भी वो हाओचेन के अटैक को रोकने के लिए कुछ भी नहीं कर पाता। और हम देखते हैं कि हाओचेन ने अपने अटैक से इसके डिमोनिक ड्रैगन को बहुत ही बुरे तरीके से इंजर्ड कर दिया होता है। लेकिन तभी इस बीच हम देखते हैं कि हाओचेन इसके ऊपर अपने और भी ज्यादा पावर का यूज करने लगा था, जिसके वजह से वो डिमोनिक ड्रैगन इसके पावर को रोकने के लिए कुछ भी नहीं कर पाता। और वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अबाव भी इसमें बहुत बुरे तरीके से इंजर्ड हो गया था, लेकिन इसके बाद वो हाओचेन के अटैक को ज्यादा समय के लिए नहीं रोक पाता और फिर हम देखते हैं कि वो यहाँ पर बेहोश होने लगा था। लेकिन तभी अचानक से उसे अपने फादर के साथ में किए गए वादे के बारे में याद आने लगता है, क्योंकि यहाँ आने से पहले उसने अपने फादर से कहा था कि फादर आप इसके बारे में बिल्कुल भी चिंता मत करना, क्योंकि अगर गॉड हेड को पाने के लिए मुझे अपने टुकड़े भी करने पड़े तब उसके बाद भी मैं वहाँ से पीछे नहीं हटूंगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसकी ऐसी बात सुनकर उसका फादर डिमन गॉड भी इस बात से काफी इंप्रेस हो गया था और अबाव ने उससे कहा था कि मैं गॉड हेड को किसी भी तरह से हासिल जरूर करूंगा। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि इसके बारे में याद करके अबाव काफी गुस्सा हो जाता है और वो अपने आप को आजाद कराते हुए कहता है कि heaven defying demonic dragon clan किसी भी तरह से हार नहीं सकता। अब इतनी बात कहने के बाद हम देखते हैं कि उसने तुरंत ही अपने हार्ट को अपने अंदर से बाहर निकाल लिया था, क्योंकि वो इसे सेक्रीफाइस करके डिमन गॉड को यहाँ पर आने के लिए मजबूर करना चाहता था। अब इतनी बात कहने के बाद हम देखते हैं कि वो तुरंत ही अपने हार्ट को यहाँ पर सेक्रीफाइस कर देता है, जिसके वजह से अब यहाँ पर एक बहुत ही पावरफुल डिमोनिक एनर्जी आने लगी थी और इसे देखते ही वे सभी अपने अपने शील्ड का यूज करके इसके पावर से बचने के लिए कोशिश करने लगे थे। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अबाव की बॉडी अब वहाँ से नीचे गिर गई थी और अब इसके कुछ देर के बाद वह पावर फिर से शांत हो जाती है। लेकिन अब इसके वजह से हम देखते हैं कि हाओचेन के साथी भी काफी परेशान होने लगे थे और इनमें से किसी को भी समझ में नहीं आ रहा था कि अचानक से यहाँ पर क्या हुआ। तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि यहाँ पर इनको फिर से कोई पावर फील होने लगती है, लेकिन अभी भी वे इसके बारे में कुछ नहीं समझ पाए थे। और तभी अचानक से हम देखते हैं कि इस पूरे जगह में क्रैक आने लगता है। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि वे सभी पूरी तरह से हैरान हो गए थे और कहने लगते हैं कि आखिरकार अचानक से यहाँ पर क्या होने लगा। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि फैंटेसी पैराडाइज का बैरियर भी टूट जाता है और फिर इनको पता चलता है कि अब तो खुद डिमन गॉड भी यहाँ पर आ गया है। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में जानकर वे सभी काफी परेशान हो गए थे और इनमें से किसी को भी समझ में नहीं आ रहा था कि अब उनको इसके बारे में क्या करना चाहिए। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि खुद हाओचेन भी डिमन गॉड को यहाँ पर देख पूरी तरह से हैरान हो गया था और फिर कहने लगता है कि अबाव ने तो यहाँ पर अपने हार्ट को इसलिए सेक्रीफाइस किया था ताकि इस तरह से वह खुद डिमन गॉड को यहाँ पर आने के लिए मजबूर कर सके। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि वे सभी इसके सामने बहुत बुरे तरीके से फंस गए थे और इनमें से किसी को भी इस बात का कोई अंदाजा नहीं होता कि डिमन गॉड अब इनके साथ में क्या करेगा। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि डिमन गॉड की नजर अबाव और उसके साथियों के बॉडी के ऊपर जाती है, जिनको ऐसे कंडीशन में देख वह पूरी तरह से निराश हो गया था और फिर कहने लगता है कि इसका रिजल्ट तो मैंने जैसा सोचा था उससे भी बहुत ज्यादा बुरा हुआ है। अब इतनी बात कहने के बाद हम देखते हैं कि वो इनके बॉडी को उठा लेता है और अबाव के बॉडी के ऐसे कंडीशन को देख वो कहता है कि तुमने तो मुझे पूरी तरह से निराश कर दिया। इसके बाद हम देखते हैं कि उसने इनके बॉडी को अपने पास में रख लिया था और फिर वो हाओचेन के तरफ देखते हुए कहता है कि यहाँ पर तो सच में बहुत सारे सरप्राइजेज हैं, क्योंकि मैंने कभी भी ऐसा उम्मीद नहीं किया था कि तुम अबाव को ऐसा करने के लिए भी मजबूर कर दोगे। लेकिन इसी के साथ हम देखते हैं कि डीमन गॉड इस बात से गुस्सा भी हो गया था और फिर वो तुरंत यहाँ पर अपने पावर का यूज भी करने लगता है। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि यह पूरी जगह टूटने लगी थी और इसके अलावा डीमन गॉड के प्रेशर के सामने हाओचेन के साथी भी कुछ नहीं कर पा रहे होते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सैर को ऐसे कंडीशन में देख हाओचेन भी डीमन गॉड के ऊपर गुस्सा हो गया था और फिर वो तुरंत इसके साथ में फाइट करने के लिए रेडी भी हो जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि नेचर गॉडेस और लाइट गॉडेस भी अपने पावर का यूज करके हाओचेन की मदद करने के लिए रेडी हो गए थे, ताकि इस तरह से वो यहाँ पर डीमन एम्परर के पावर का सामना कर सके। अब इस तरह से हम देखते हैं कि हाओचेन भी इनके पावर का यूज करते हुए सीधे डीमन एम्परर के ऊपर अटैक करने के लिए चला गया था। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि डीमन एम्परर को तो इसके बारे में कोई भी चिंता नहीं होती और इसे देख वो कहने लगता है कि मेरे पास में तो मिलियन से भी ज्यादा की स्पिरिचुअल पावर है, लेकिन क्या इसके बाद भी तुम्हें लगता है कि तुम डिवाइन पावर का यूज करके मेरा सामना कर पाओगे? अब इतनी बात कहने के बाद हम देखते हैं कि वो भी अपने पावर का यूज करने लगा था और उस तरह से उसने हाओचेन के अटैक को बहुत ही आसानी से रोक लिया था। इसके बाद वो इसके ऊपर अटैक करते हुए कहता है कि तुम तो अभी बिगनर हो, इसीलिए अभी तुम्हें इतना ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब इसके पावर के वजह से हम देखते हैं कि हाओचेन इसके सामने कुछ भी नहीं कर पाया होता, लेकिन इसके बाद भी वो डीमन एम्परर के सामने इतने आसानी से हार मानने वाला नहीं होता और वो फिर से अपने स्वॉर्ड का यूज करके इसके ऊपर अटैक करने के लिए आ जाता है। लेकिन हम देखते हैं कि हाओचेन ने इसके स्वॉर्ड को बहुत ही आसानी से पकड़ लिया था और फिर वो हाओचेन की आंखों में देखते हुए कहता है कि तुम्हारे पास में अबाव से भी ज्यादा पोटेंशियल हो सकती है। जहाँ पर हम देखते हैं कि हाओचेन को यहाँ पर अपनी एक इविल झलक दिखाई देती है और उसे देख ऐसा लग रहा था कि डीमन एम्परर शायद इसे अपना सक्सेसर बनाना चाहता है। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि हाओचेन इतनी आसानी से इसके सामने हार मानने वाला नहीं होता और फिर वो डीमन एम्परर से कहता है कि तुम मेरे होते हुए गॉड हेड को इतनी आसानी से यहाँ से लेकर नहीं जा पाओगे। इसके बाद वो उससे कहने लगता है कि गॉड हेड तो अब मेरे साथ में मर्ज हो गई है, इसीलिए अगर मैं किसी तरह से मर गया तो गॉड हेड भी मेरे साथ में यहाँ से गायब हो जाएगी। जिसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन खुद को अपने हाथों से मार देना चाहता था ताकि इस तरह से गॉड हेड यहाँ से गायब हो जाए और इस तरह से वो डीमन एम्परर के हाथों में ना आ सके। लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि डीमन एम्परर ने उसे ऐसा करने से रोक दिया था और अब इस तरह से वो अपने पावर का यूज करके इसे धक्का देकर पीछे कर देता है। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि डीमन एम्परर को भी समझ में नहीं आ रहा था कि उसे इसके बारे में क्या करना चाहिए और फिर वो याद करने लगता है स्टार डीमन गॉड ने कहा था कि हम डिविनिटी को हासिल कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, यह पूरी तरह से असल में आपके ऊपर है। तब इसके बारे में याद करके डीमन एम्परर कहने लगता है कि मैं भी इसके बारे में जानता हूँ और फिर वो हाओचेन से कहता है कि तुम अभी इसी तरह से ग्रो होते रहो, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि तुम अभी भी बहुत ज्यादा इमेच्योर हो और जब अगली बार हमारी मुलाकात होगी तो गॉड हेड और तुम मेरे हो जाओगे। अब इतनी बात कहने के बाद हम देखते हैं कि डीमन एम्परर यहाँ से गायब हो गया था। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि उसके यहाँ से जाते ही फैंटेसी पैराडाइज का सीन पूरी तरह से चेंज होने लगा था और इसी के साथ अब नेचर गॉडेस और लाइट गॉडेस भी यहाँ से गायब हो गए थे। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि फैंटेसी पैराडाइज के सारे क्रिएचर भी बहुत ज्यादा खुश हो गए थे और वे सभी एक साथ में हाओचेन के तरफ ही देखने लगे थे।
वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एल्फ ड्रैगन के ऊपर से भी वह स्पेल गायब हो गया था, जिसके वजह से इसके तुरंत बाद वह भी होश में आ जाता है और फिर वो भी यहाँ पर आते हुए कहता है कि सभी क्रिएचर मेरे ऑर्डर को ध्यान से सुने, क्योंकि हमें दो गॉड के मैसेंजर को यहाँ पर कांग्रेचुलेशन करना है, जिसने की अपनी जान की बाजी लगाकर फैंटेसी पैराडाइज को तबाह होने से बचा लिया। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसकी बात सुनकर यहाँ के सभी क्रिएचर भी इसके लिए रेडी हो गए थे और फिर वे तुरंत ही हाओचेन के सामने आकर उसे ग्रीट करने लगते हैं। इसके अलावा हम देखते हैं कि खुद एल्फ ड्रैगन भी अपने ह्यूमन रूप में आकर इसे ग्रीट करने लगा था, जिसे देख अब हाओचेन के सभी साथी भी पूरी तरह से हैरान हो गए होते हैं और सायर भी कहने लगती है कि हाओचेन ने तो सच में कमाल कर दिया। तभी लिनसिन भी हैरान होते हुए कहता है कि डीमन एम्परर और वे डीमन भी यहाँ से जाने लगे और तभी चेन भी उससे कहती है कि क्या ऐसा हाओचेन ने किया है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सीमा सियान भी हाओचेन के ऊपर बहुत ज्यादा खुश हो गया था और फिर वो कहने लगता है कि हमारे लीडर ने तो डीमन एम्परर को भी यहाँ से भगा दिया। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि गॉड हेड भी हाओचेन के बॉडी से अलग हो जाती है और फिर वो हाओचेन को लाइट गॉडेस का डिवाइन स्प्रिंजर कहने लगती है और फिर वो कहती है कि फैंटेसी पैराडाइज को बचाने के लिए तुम्हारा और तुम्हारे सभी पार्टनर को बहुत बहुत thank you. लेकिन अब इसके वजह से हम देखते हैं कि हाओचेन भी इसके बारे में सुनकर थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था और फिर वो गॉड हेड से कहता है कि तुमने अभी मुझे डिवाइन स्प्रिंजर कहा, लेकिन आखिरकार इसका मतलब क्या है। जिसके बाद गॉड हेड इसे बताने लगती है कि जब यूनिवर्स की शुरुआत हुई थी तब उस समय क्रिएशन गॉड का जन्म हुआ था, जो कि एब्सोल्यूट विल और यूनिवर्स का सुप्रीम अथॉरिटी है, और उसके बाद उन्होंने बहुत सारे गॉड और प्लेन्स को क्रिएट किया था। फिर वो आगे बताती है कि ये सभी गॉड एंशिएंट टाइम के स्ट्रॉन्गेस्ट पावर और सुप्रीम अथॉरिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन असल में वे पिछले दस हजार सालों से इंसानों से बहुत दूर हैं और इसी वजह से यहाँ पर केवल उनके शैडो या फिर लीजेंड्स ही बचे हुए हैं। इसीलिए अगर किसी का innate inner spiritual power 90 point से ज्यादा हो गया तो अब इस तरह से ऐसे कंडीशन में उसे गॉड के द्वारा फेवर किया जाता है और ऐसा उम्मीद होता है कि वो डिवाइन स्क्रॉल से अवेकनिंग हुआ हो। इसीलिए वो उससे कहती है कि अगर तुमने डिवाइन स्क्रॉल के अवेकनिंग को कंप्लीट कर लिया तो अब इस तरह से इसका मतलब होगा कि खुद गॉड ने तुम्हें फेवर दिया है और अब इस तरह से तुम गॉड के सक्सेसर बनने के लिए चूज किए गए हो। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर हाओचेन के सभी साथी भी इस बात से पूरी तरह हैरान हो गए थे और फिर गॉड हेड हाओचेन से कहती है कि मैंने इसी वजह से तुम्हें फैंटेसी पैराडाइज को प्रोटेक्ट करने के लिए चूज किया था। तब इसके बारे में सुनते ही लिनसिन कहने लगता है कि यह तो सच में बहुत ही अमेजिंग है और हमारे लीडर तो सच में गॉड के द्वारा चूज किए गए हैं। लेकिन तभी गॉड हेड सार के तरफ देखते हुए कहती है कि इसके पास में भी मैजिकल फिजिक है और अब असल में वह भी अवेकनिंग से ज्यादा दूर नहीं है। तो अब इसका अगला पार्ट भी कुछ देर में अपलोड हो जाएगा, लेकिन अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना।